जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में होली के बाद जो भाई दूज आती है वो कब पड़ रही है, किस दिन पड़ रही है, शुभ मुहूर्त, महत्व, पूजा विधि जो है वो क्या रहने वाली है, आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो मैं देने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। भाई दूज महत्वपूर्ण हिंदू त्योहारों में से एक है। यह भाइयों और बहनों के बीच में प्रेम और स्नेह का बंधन मजबूत करता है। जैसे कि नाम से पता चलता है कि त्यौहार दूसरे दिन यानी द्वितीया तिथि को हिंदू कैलेंडर के अनुसार मनाया जाता है। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को रात्रि में होली का दहन, उसके बाद प्रातःकाल रंगों से होली खेलने के अगले दिन यानी चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि को भैया दूज मनाया जाता है। होली भाई दूज हालांकि कुछ क्षेत्रों में ये काफ़ी लोकप्रिय है। तो आइए जान लेते हैं कि साल 2024 में होली दूज जो है वो कब मनाई जाएगी। तो होली भाई दूज जो है वो 27 मार्च को साल 2024 में दिन बुधवार को मनाई जाएगी। अगर मैं द्वितीया तिथि का प्रारंभ बताऊं कि कब से हो रहा है तो द्वितीया तिथि का प्रारंभ जो है वो 26 मार्च साल 2024 में दो बज के पचास मिनट पर हो रहा है और द्वितीया तिथि का जो समापन है वो 27 मार्च साल 2024 को 5 बजे जो है वो हो रहा है। ऐसे में 27 मार्च को दिन बुधवार को ही पूरी विधिवत तरीके से होली भाई दूज का जो पर्व है वो मनाया जाएगा। इस दिन बहनें अपने भाइयों को टीका लगाती हैं और कुछ बातों का ध्यान जो है वो अवश्य रूप से रखना चाहिए। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है कि टीके का रंग, अगर गुलाल से टीका लगाया जाए, यदि ये भाई के राशि के अनुसार रंग का चयन किया जाए तो भाइयों की आयु जो है वो भी लंबी होती है और उन्हें भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इसलिए उनकी राशि के अनुसार ही गुलाल से तिलक जो है वो अवश्य रूप से करना चाहिए। टीका लगाने के बाद जो बहनें होती हैं वो अपने भाई को मिठाई खिलाती हैं, उनकी आरती उतारती हैं और उन्हें रक्षा सूत्र जो है वो बांधती हैं। ऐसा करने से भाई और बहन के प्रति प्रेम बढ़ता है और रिश्ता जो है वो मजबूत होता है। इसलिए भाई दूज का जो पर्व है वो मनाया जाता है। अगर मैं महत्व के बारे में एक नज़र डालूं तो ये दिन भाई और बहन के बीच संबंध को और मजबूत बनाता है। इस दिन बहनें अपने भाई के जीवन के संकट जो है वो हर लेती हैं, व्रत रखती हैं, गणपति और नारायण की पूजा करती हैं, उसके बाद भाई की लंबी आयु की कामना करती हैं। इसके बाद भाई को जब वो तिलक करती हैं, अपना व्रत खोलती हैं, तो भगवान का आशीर्वाद जो है वो उनके भाई के ऊपर बना रहता है। इसलिए भाई दूज का जो पर्व है वो पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है।
साल 2024 में होली भाई दूज जो है वह 27 मार्च को दिन बुधवार को पूरी विधिवत तरीके से मनाई जाएगी। आप लोग भी अपने भाई का तिलक कीजिए, रक्षा सूत्र बांधिए और उनकी लंबी आयु की प्रार्थना कीजिए। भगवान से आप दोनों के प्रेम और स्नेह के लिए प्रार्थना कीजिए। ऐसा करने से भाई बहन के प्रति प्रेम बढ़ता है और भगवान आपके भाई की जो रक्षा है वो करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।